क्वेश्चन नंबर सात, यदि प्रमाणित प्रमाण्य चल जेड के लिए प्राप्त संभावनाएं निम्नानुसार हों तो जेड प्राप्तांक जेड वन का अनुमानित मूल्य निकालिए। पहला है जेड बराबर जेड वन के बाईं ओर के प्रदेश का क्षेत्रफल जीरो पॉइंट निन्यानवे अट्ठाईस दिया है। दूसरा है जेड बराबर जेड वन के दाईं ओर के प्रदेश का क्षेत्रफल जीरो पॉइंट जीरो दो पाँच जीरो है। इसका सॉल्यूशन करते हैं। तो हम लोग क्वेश्चन नंबर सात का सॉल्यूशन कर रहे हैं यहाँ पर। तो इसमें लिखेंगे पहले जेड बराबर दिया है जेड वन, क्या दिया है के बाईं ओर का क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर कितना है जीरो पॉइंट निन्यानवे अट्ठाईस। कितना है जीरो पॉइंट निन्यानवे अट्ठाईस है। इसका मतलब क्या होता है, बाईं ओर से बोले तो समझना है लेस देन का निशान लगाते हैं और दाईं ओर से बोले तो ग्रेटर देन का। तो लेस देन का निशान कैसे लगाते हैं, तो यहाँ लिखते हैं P Z less than equal to Z one बराबर जीरो पॉइंट निन्यानवे अट्ठाईस लिखना है। ओके, उसके बाद हमको क्या करना है, तो अब हमको आकृति खींचनी है, आकृति बनाते हैं। तो यहाँ बीच बीच में लाइन खींचते हैं तो यहाँ पर हमारा जेड बराबर कितना आता है, जीरो आता है, बराबर। इधर साइड भी कित-, इधर ये यहाँ पर आएगा माइनस इन्फिनिटी, यहाँ पर प्लस इन्फिनिटी होगा इन्फिनिटी। अब यहाँ पर देखेंगे तो इधर यहाँ से यहाँ तक का कितना होता है जीरो पॉइंट पाँच, यहाँ से यहाँ तक का कितना क्षेत्रफल होता है जीरो पॉइंट पाँच होता है संभावना, यानी यहाँ से यहाँ तक की संभावना जीरो पॉइंट पाँच और यहाँ से यहाँ तक की संभावना जीरो पॉइंट पाँच होती है। जीरो पॉइंट पाँच का मतलब क्या होता है पाँच हज़ार। अब यहाँ पर आपको समझना है बाईं ओर से यानी इधर से जाना है, ओके, लेकिन यहाँ से यहाँ तक का कितनी संभावना होती है जीरो पॉइंट पाँच हज़ार या जीरो पॉइंट पाँच, ओके। तो, तो उससे ज़्यादा है तो ज़्यादा है तो इधर साइड तक जाएगा, ये समझना है आपको। तो हम लोग इसको यहाँ तक लिख देते हैं, लगभग क्या बोलते हैं पूरा पूरा भाग हो रहा है इधर साइड का। तो हम लोग क्या करते थे, इधर से डिज़ाइन बना देते हैं, ओके, यहाँ तक का भाग है। तो ये हमारा आया जेड वन, ओके। तो इतना भाग है, तो इस पे से हम लोग क्या लिखेंगे, अगर आपने ध्यान से समझ लिया है कि ये कैसे आया है, ये क्या बोलते हैं जीरो निन्यानवे अट्ठाईस है तो कहाँ तक होगा, ऐसा आपको अंदाज़ा लगाने आ गया है, तो फिर इसके बलते दो पॉइंट लिखने हैं, वो आपको समझ में भी आ जाएगा कैसे है। तो यहाँ पर लिखते हैं P Z less than equal to Z one बराबर इसके कितने भाग हुए, यहाँ से यहाँ तक का भाग।
बराबर। यहाँ से यहाँ तक का भाग और यहाँ से यहाँ तक के भाग को जोड़ना पड़ेगा, क्योंकि ये आधा भाग है और ये उसका थोड़ा सा भाग, थोड़ा से ज़्यादा भाग है, तो इसलिए इन दोनों को जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ से यहाँ तक का पहले भाग लिखते हैं। तो ये कहाँ से चालू हो रहा है, इन्फिनिटी से, तो minus infinity less than equal to नहीं लगाएंगे जब भी इन्फिनिटी आएगा तब। तो हमको क्या लिखना पड़ेगा, अब जेड अब कहाँ तक जा रहा है, तो जीरो तक, okay, less than equal to zero plus अब यहाँ से यहाँ तक जा रहा है तो यहाँ पर कौन है, जीरो, और यहाँ कौन है, जेड वन, तो बस अपना हो गया। यहाँ पर जीरो, बीच में हम लोग जेड लिखते ही हैं, और यहाँ कहाँ तक जाएगा, जेड वन तक, ओके, तो जेड वन तक हम लिख देते हैं। यहाँ less than equal to less than equal to, okay, less than equal to, यहाँ पर जेड है, ओके, इतना भाग। अब यहाँ से यहाँ तक का भाग को आपको पता है जीरो पॉइंट पाँच होता है, तो हम लोग चार अंक लिखते हैं, मतलब पाँच हज़ार लिख देते हैं। प्लस अब यहाँ से यहाँ तक का कितना होगा वो हमको पता नहीं है, पर ये मालूम है हमको कितना आया यहाँ पर, तो जीरो पॉइंट नौ नौ दो आठ। आप चाहें तो इधर साइड लिखें, आप चाहें तो इधर साइड लिखें, कहीं भी लिख सकते हैं, बराबर। ये यहाँ पर इसकी कीमत है, तो प्लस है zero P of zero less than Z less than equal to Z one है। अब यहाँ पर देखो इसको ये क्या बोलते हैं, जीरो पॉइंट निन्यानवे अट्ठाईस है, इसको इधर लेके आएंगे तो ये माइनस का हो जाता है, ओके, बराबर minus P of zero less than equal to Z less than equal to Z one. अब यहाँ पर यहाँ देखेंगे, सॉरी ये प्लस में ही है, ओके, तो, तो ये प्लस में ही है। अब इसमें से इसको घटाते हैं तो देखो नौ हज़ार में से चार हज़ार, पाँच हज़ार घटाएंगे तो कितना आता है, तो P of less than equal to Z less than equal to Z one बराबर कितना आता है, चार जीरो पॉइंट चार हज़ार नौ सौ अट्ठाईस आता है। जीरो पॉइंट कितना आता है, उनपचास अट्ठाईस आता है। इसको हम कहाँ पर देखेंगे तो लॉग टेबल पे देखेंगे, बराबर जेड टेबल पे हम लोग देखेंगे तो इसका क्या मूल्य आता है तो देखते हैं। तो यहाँ पर देखोगे तो जी उनपचास कितना था, उनपचास अट्ठाईस, तो उनपचास अट्ठाईस दिया है यहाँ पर, उनपचास पच्चीस सत्ताईस अट्ठाईस नहीं है, उनपचास सत्ताईस है और उनपचास उनतीस है। तो जब अट्ठाईस नहीं मिलता है तब हमको ये लिखना पड़ता है, क्या लिखेंगे, तब हम यहाँ पर ऐसा लिखते हैं, यहाँ लिखेंगे सारणी, सारणी या कोष्टक पर से, ऐसे भी लिख सकते हैं, कोष्टक भी लिख सकते हैं, सारणी भी लिख सकते हैं। यहाँ लिखते हैं क्षेत्रफल और यहाँ लिखते हैं जेड प्राप्तांक।
ओके, यहाँ लिखेंगे जीरो पॉइंट उनपचास अट्ठाईस के पूर्व यानी पहले का समीप यानी नज़दीक का मूल्य। ओके, इसका लिखेंगे ऐसे ही उनपचास अट्ठाईस के बाद का या पश्चात पश्चात का, तो हम लोग लिखते हैं बाद का समीप का मूल्य। ओके, देखते हैं तो हमने यहाँ पर देखा उनपचास अट्ठाईस से पहले क्या आ रहा था, तो उनपचास अट्ठाईस से पहले आ रहा था सत्ताईस, बराबर, क्योंकि वो अट्ठाईस तो है ही नहीं, तो ये सत्ताईस अट्ठाईस ऐसा उनपचास सत्ताईस आया, तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे उनपचास सत्ताईस। अब यहाँ क्या आएगा तो समझना ध्यान से, यहाँ पर आया है उनपचास सत्ताईस है यहाँ, बराबर, उनपचास सत्ताईस के सामने कितना है दो पॉइंट चार है, और ऊपर देखते हैं इसके ऊपर कितना दिखाई दे रहा है, तो ये लाइन में जाओगे तो कितना है, यहाँ भी चार है, तो दो पॉइंट चार और प्लस जीरो पॉइंट जीरो चार जोड़ेंगे तो दो पॉइंट चवालीस हो जाता है, यहाँ पर दो पॉइंट चवालीस आ जाता है। ओके, इसी तरह से हम लोग इसके अट्ठाईस नहीं उसके बाद का देखेंगे तो ये हमारा सत्ताईस है, तो ये कितना हुआ उनतीस, उनपचास उनतीस यहाँ लिख देते हैं उनपचास उनतीस। ओके, उसके बाद हम लोग देखेंगे उनपचास उनतीस कहाँ है, तो ये रहा। अब इसके सामने कितना था दो पॉइंट चार था, ऊपर जाके देखते हैं तो ये कितना है जीरो पॉइंट जीरो पाँच है, तो कितना हो जाएगा दो दो पॉइंट पैंतालीस हो जाएगा, यहाँ लिख देते हैं दो पॉइंट पैंतालीस। ओके, अब निकालते हैं औसत, औसत मूल्य। औसत मूल्य निकालेंगे तो हम लोग यहाँ पर देखेंगे, ऐसे लाइन खींचना हो तो आप खींच सकते हैं जिससे स्पष्ट दिखाई दे। ओके, फुटपट्टी से करना है। अब इसको जोड़ के दो से भाग कर दो, तो जोड़ के दो से भाग करेंगे तो उनपचास पचास आ जाता है, और उनपचास अट्ठाईस आता है, सॉरी कितना आता है उनपचास अट्ठाईस। और इसको दोनों को जोड़ते हैं, दो से भाग देते हैं तो कितना आएगा दो पॉइंट चार सौ पैंतालीस आता है, इतना आया है। उसके बाद लिखेंगे कि जेड वन बराबर कितना आया है दो पॉइंट दो सौ पैंतालीस आया है। तो इसका आप दूसरा देखते हैं, पहला हमने ये किया हुआ है, अब इसका दूसरा देखते हैं। आप इस प्रकार की वीडियो देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में आपको अन्य चैप्टरों की वीडियो मिल जाएंगे, भाग एक और भाग दो के, वहाँ से आप देख सकते हो। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो आपके लिए लेके आते रहेंगे। तो अब हमारे पास दूसरा है, यहाँ पर दूसरे में हम लोग को क्या करना पड़ेगा, लिखेंगे कि जेड बराबर जेड वन की दाईं ओर का क्षेत्रफल। दाईं ओर का क्षेत्रफल बोला, इसका मतलब क्या होता है कि P दाईं ओर का बोला है तो ग्रेटर देन आता है। क्या आता है? Greater than Z greater than Z one बराबर कितना है, तो ये है हमारे पास जीरो पॉइंट दो जीरो दो पाँच जीरो है। अब हम लोग इसकी आकृति बनाते हैं। तो हमने आकृति बना ली, इसमें बीचा बीच में हम लोग यहाँ लिख देते हैं z बराबर जीरो, यहाँ आता है माइनस इन्फिनिटी इन्फिनिटी और यहाँ पर माइनस इन्फिनिटी इन्फिनिटी। ओके, उसके बाद हमको क्या करना है, तो यहाँ आपको समझना पड़ेगा कि ये बोला है कहाँ पर, दाईं ओर से, दाईं ओर से बोला हो बराबर, दाईं ओर से बोला हो तो ग्रेटर देन लगाते हैं, तो दाईं ओर कहाँ पर, यहाँ से, यहाँ से जाना है इधर साइड, यहाँ से इधर साइड जाएंगे तो हम लोग को ध्यान रखना है यहाँ से यहाँ तक का कितना है, तो यहाँ से यहाँ तक का जीरो पॉइंट पाँच हज़ार संभावना होती है। पर ये तो बहुत ही कम दिया गया है ना, इससे तो कम है, तो मतलब ये इधर साइड ही रह जाएगी, यहाँ तक टकराएगी नहीं, इसके पार नहीं जा पाएगी। तो हम लोग इसको इतना ही कर देते हैं। तो ये हमारा जेड वन आया और इतने भाग को हम लोग क्या कर देते हैं, डिजाइन बना देते हैं। तो आप चाहो तो थोड़ा और आगे कर सकते हो, ऐसे इसका कोई वो तकलीफ़ नहीं है, पर यहाँ इसके पार जाने का नहीं है। ओके, अब इसको देखना पड़ेगा तो इसकी संभावना कितनी है वो ज्ञात करना। यहाँ से यहाँ तक आपने देखते हैं, बराबर संभावना कितनी है, जीरो पॉइंट पाँच होती है, पर यहाँ से यहाँ तक ही हमको ज्ञात करनी है। तो यहाँ से यहाँ तक आपको पता है, तो यहाँ से यहाँ तक में से हमको कौन सा भाग घटाना है, यहाँ से यहाँ तक का भाग घटाना पड़ेगा तब आएगा। तो घटा क्यों रहे हैं ये भी आपको जल्द समझना पड़ेगा, क्योंकि हमको इतने से भाग का ही संभावना ज्ञात करना है, बराबर। हम क्या बोलते हैं, पूरा भाग में से जो भाग नहीं है जो बन सकते उसको हटा दो तो अपने आप ये वाला भाग मिल जाएगा। तो इसको कैसे लिखेंगे, यहाँ लिखते हैं, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे ये यहाँ से यहाँ तक के भाग को ये इतना क्षेत्रफल दिया है, तो कैसे लिखना है आपको, ये उतारना हो तो फिर से उतार सकते हैं। पहले यहाँ से यहाँ तक जाते हैं, बराबर, ये माइनस नहीं है। ओके, हम यहाँ पर लिखेंगे सबसे पहले पी जीरो, यहाँ से इधर जा रहे हैं ना, यहाँ से यहाँ तक के भाग है, तो P zero less than equal to Z less than equal to infinity. Okay, अब घटाना है हमको, कौन सा भाग घटाना है, यहाँ से यहाँ तक का भाग घटाना है, इसलिए P ऑफ यहाँ से यहाँ तक का भाग, तो यहाँ पर कौन है जीरो और यहाँ पर कौन है जेड वन, तो यहाँ पर लेस देन इक्वल टू, यहाँ पर आएगा Z less than equal to Z one बराबर कितना दिया था जीरो पॉइंट दो, जीरो पॉइंट जीरो दो पाँच जीरो है, बराबर। अब उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर ये इतना भाग हमको पता है कितना है, तो ये है पाँच, तो हम लोग चार अंकों में लिख देते तो पाँच हज़ार लिख देते हैं, minus P less than equal to Z less than equal to Z one बराबर जीरो पॉइंट जीरो दो पाँच जीरो। अब यहाँ पर देखोगे तो ये जो है हम उसको उधर ले जाते हैं या इसको इधर ले आते हैं, तो ये उधर जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो जीरो पॉइंट पाँच हज़ार माइनस ये इधर आता है तो जीरो पॉइंट जीरो दो पाँच दो पाँच जीरो बराबर ये उधर जाता है तो P zero less than equal to Z less than equal to Z one. Okay, तो हम लोग घटा देते हैं, हमको ये प्राप्त हो जाता है, तो ये उधर जाएगा, उधर कर देते हैं तो घटा के लिखते हैं तो कितना आता है, तो आपको पता ही है कितना आएगा, जीरो पॉइंट सैंतालीस पचास। अब इसकी संभावना देखना है जेड कोष्टक पर से। ओके, तो इस तरह से हम लोग क्या निकालेंगे, जेड वन ज्ञात करते हैं, सैंतालीस पचास लॉग टेबल पे देखते हैं। तो यहाँ पर देखोगे सैंतालीस पचास हमको यहाँ मिल गया है, इधर कितना है एक पॉइंट नौ और ऊपर जाके देखते हैं तो जीरो पॉइंट जीरो छः दिया है। एक पॉइंट नौ में जीरो पॉइंट जीरो छः जोड़ेंगे तो एक पॉइंट छियानवे प्राप्त होता है। तो इसकी संभावना आ गई है एक पॉइंट नौ एक, मतलब एक पॉइंट छियानवे आता है। आप इस तरह का उदाहरण करना चाहते हैं तो उदाहरण आपको सात करना है, तो इस तरह से का सवाल है, इस तरह से आप उसको कर सकते हो। इस तरह से ये वीडियो पूरा होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।